नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश आदित्य फिर से स्वागत करता हूं आपका Competition Community पे। दोस्तों आज हम इतिहास में महाजनपद काल के समय का ही हम ठीक बौद्ध और आपके जैन धर्म के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। अब हम देख लेते हैं महात्मा बुद्ध के बारे में। महावीर स्वामी हो चुके हैं, अब हम देख लेते हैं महात्मा बुद्ध के बारे में। ठीक, महात्मा बुद्ध का जन्म जो है पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? लुम्बनी। ध्यान रखिएगा, लुम्बनी में हुआ था। और लुम्बनी कहाँ है? ये कपिल वस्तु में है। ठीक, कपिल वस्तु में, ध्यान रखिएगा कहाँ पर? कपिल वस्तु में। ठीक, इनका मृत्यु जो हुआ है वो चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ है। ध्यान रखिएगा, ठीक, दोनों ईस्वी पूर्व है, ईस्वी पूर्व। ठीक है, यानी कि इन्होंने 80 वर्ष तक का जीवन जिया। ध्यान रखिएगा, 80 वर्ष। ठीक है, इनकी जो मृत्यु है, ठीक, किनका? महात्मा बुद्ध का मृत्यु जो है मल्ल शासक के रा, राज, राजा मतलब मल्ल राज में हुआ था। ठीक, तो मल्ल राज में मल्ल राजाओं ने इनके अस्थि को आठ भागों में बांट के अलग-अलग स्तूपों का निर्माण करवाया। ध्यान रखिएगा, इनका मूल नाम सिद्धार्थ था। ठीक है, इनका जन्म जो है लुम्बनी कपिल वस्तु में हुआ था। इनके पिता शुद्धोधन, ठीक, ध्यान रखिएगा, शाक्यगण के प्रमुख थे। कहाँ के? शाक्यगण। ठीक, ध्यान रखिएगा, राजा थे, शाक्यगण के प्रमुख थे, इसलिए महात्मा बुद्ध का एक और नाम नाम पड़ा है शाक्य मुनि। शाक्य मुनि, ध्यान रखिएगा, मुनि, शाक्य मुनि कहते थे। साथ ही साथ इनको तथागत भी कहते थे। तथागत, इन दोनों को नाम को समझ लीजिएगा, शाक्य मुनि और तथागत महात्मा बुद्ध के ही अन्य नाम थे। ठीक है, उपाधियां थी, ठीक, नाम के बजाय आप उपाधि समझ सकते हो। चलिए, इनकी माता का नाम महामाया या माया देवी है। ठीक है, इनके जन्म के, ध्यान रखिएगा, सातवें दिन इनकी माता का देहांत हो गया। ठीक, महावीर महात्मा बुद्ध के, ठीक, माता माता के मतलब महात्मा बुद्ध के जन्म के सातवें दिन, ठीक है, इनकी माता का देहांत हो गया। इनका जो पालन पोषण लालन पालन जो है उस कार्य को इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने किया। बाद में, ठीक है, शुद्धोधन द्वारा मतलब शुद्धोधन से इनका विवाह हो जाता है। ठीक है, इनकी पत्नी का नाम यशोधरा है। ध्यान रखिएगा, वहां पर था, ठीक, महावीर स्वामी के पत्नी का नाम यशोदा, इनके पत्नी का नाम यशोधरा। ठीक है, इनका एक पुत्र था राहुल। ठीक है, जबकि महावीर स्वामी की पुत्री का नाम था अन्नोजा प्रियदर्शनी। थोड़ा कंपैरेटिव स्टडी कर लीजिएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, यहां देख लेते हैं। ठीक, महावीर स्वामी महात्मा बुद्ध द्वारा चार घटना को देखें। ठीक, जब ये अपने कपिलवस्तु राज्य के भ्रमण पर थे, रथ में घूम रहे थे, तो इनको चार चीजें देखी और इन चार चीजों ने इनके मन को विचलित कर दिया। पहला क्या चीज देखा? वृद्ध देखा। ठीक, दूसरा बीमार व्यक्ति देखा, तीसरा क्या देखा, मृत व्यक्ति देखा, और चौथा देखा सन्यासी। तो जैसे ही इनको सन्यासी दिखा, ध्यान रखिएगा वास्तव में इन सारे, सारे चीज के बारे में, वृद्ध व्यक्ति के बारे में इन्होंने अपने सारथी से पूछा, ठीक, बीमार व्यक्ति के बारे में पूछा, सौ के बारे में पूछा, तो काफी विचलित हो गए। फिर बात सन्यासी को देखा जो कि मस्त मौला तरीके से घूम रहा है, ठीक है, तो सन्यासी से बहुत प्रभावित हो गए और यहीं से उनका दिमाग कहाँ हो गया, ठीक, सन्यास की ओर, मतलब ठीक, अब इनका दिमाग जो है ये हमेशा एकांतवासी रहते थे, ध्यान रखिएगा, ठीक, एकांतवासी जो रहते थे और इनको सन्यास जो है थोड़ा वहां से इनका उन्मुख हो गया, ठीक, इनका माइंड जो है सन्यास की ओर चला गया। ठीक, ध्यान रखिएगा, हमने वहां पढ़ा था गृह त्याग के बारे में कि वहां पर तीस बारह बयालीस, यहाँ हमको पढ़ना है उनतीस छह पैंतीस, अर्थात उनतीस वर्ष की आयु में महात्मा बुद्ध ने गृह त्याग किया, किसी से पूछा नहीं, रातों रात निकल गए। ठीक है, छह वर्ष तक तपस्या किया, ठीक, और पैंतीस वर्ष की आयु में इनको ज्ञान प्राप्त हुआ। याद रखिएगा उनतीस छह पैंतीस। ठीक है, अब यहाँ पर देखिएगा इनके गुरु, ठीक, वास्तव में महात्मा बुद्ध जब निकले, ठीक, तो आगे जाके इनको आलार कलाम का, आलार कलाम का आश्रम मिला। तो सबसे पहले आलार कलाम का नाम ले लेते हैं, आलार कलाम। ठीक, आगे जाके फिर इनको रुद्रक रामपुत्र मिले, रुद्रक रामपुत्र, ध्यान रखिएगा। ठीक, ये दो इनके गुरु हैं। अलार कलाम जो है ये वास्तव में सांख्य दर्शन के ठीक बहुत ही अच्छे जानकार थे। ठीक, तो अलार कलाम से इन्होंने सांख्य दर्शन में दीक्षा ली, आगे जाके रुद्रक रामपुर से भी मिले, रामपुत्र से भी मिले, इनसे भी इन्होंने दीक्षा ली। ठीक है, जब इनको लगा कि भाई कुछ काम नहीं बनने वाला है ऐसा पढ़ने से या ऐसे ज्ञान से, ठीक है, तो ये जो है इनको छोड़ के आगे बढ़ गए। तो ध्यान रखिएगा, जब ये आगे बढ़े, ठीक, तो उरुवेला नामक एक स्थान पड़ता है, उरुवेला, उसी उरुवेला में कौंडिन्य सहित पांच इनको साथी मिले। ठीक, प्रमुख व्यक्ति का नाम था कौंडिन्य, कौंडिन्य सहित पांच लोग मिले थे, ध्यान रखिएगा, उसमें पांचवा में ये भी शामिल है, शामिल है। तो ये जो पांचों के पांच मिलके फिर आपस में तपस्या करने लगे। ठीक, ध्यान रखिएगा, बहुत दिनों तक तपस्या किए। ठीक, तो इनको कौंडिन्य और उनके दोस्तों को महात्मा बुद्ध का जो ये तपस्या का पैटर्न पसंद नहीं आया, उन्होंने इनको छोड़ दिया, अलग हो गए। ठीक है, अब महात्मा बुद्ध अकेला तपस्या करने लग गए। अब ध्यान रखिएगा, ठीक, इनको ठीक बोध गया, मतलब बिहार के बोध गया में निरंजना नदी के तट पर जैसे ही इनको ज्ञान प्राप्त हुआ, ठीक है, तो इनको बुद्ध कहा जाने लगा। ध्यान रखिएगा, महात्मा बुद्ध के तीन चीजें वैशाख पूर्णिमा को हुई है। पहला चीज, इनका जन्म वैशाख पूर्णिमा को हुआ है, ठीक है, इनको ज्ञान प्राप्ति भी वैशाख पूर्णिमा को हुआ है और इनकी मृत्यु भी वैशाख पूर्णिमा को हुआ है। तो तीन चीजें ध्यान रखिएगा, वैशाख पूर्णिमा को महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ है, मृत्यु हुआ है और ज्ञान प्राप्ति भी हुआ है। ठीक है, इनका अन्य नाम देख लेते हैं। महात्मा बुद्ध का हमने दो नाम देखा है, ठीक, पहला शाक्य मुनि भी कहा गया है, शाक्य मुनि। ठीक, फिर अभी क्या चर्चा किए थे हम लोग, तथागत भी कहा गया है, तथागत, ठीक, ध्यान रखिएगा, शाक्य मुनि।
शाक्य मुनि, साथ ही साथ तथागत भी कहा गया है, तथागत। ठीक, चलिए, इन्होंने अपना प्रथम उपदेश, ध्यान रखिएगा, ठीक है, किसे दिया था? ठीक, इन्होंने अपना प्रथम उपदेश, ठीक, इन्हीं पांचों को दिया था। ठीक, ध्यान रखिएगा, जब ये वापस आ रहे थे तो सारनाथ में मिल गए। ठीक, सारनाथ में मिल गए तो उन्हीं पांचों दोस्तों को इन्होंने क्या किया, दीक्षा दिया और उसी को ठीक धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जाना गया है। ठीक, ध्यान रखिएगा, धर्म चक्र, धर्म चक्र प्रवर्तन, प्रवर्तन, ठीक, इस शब्द की बात की गई है। और जब इन्होंने गृह त्याग किया था तो गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है, महाभिनिष्क्रमण। क्लियर है? चलिए, सर्वाधिक उपदेश, सर्वाधिक उपदेश इन्होंने श्रावस्ती में दिए थे। श्रावस्ती, इस चीज को ध्यान रखिएगा, सर्वाधिक उपदेश महात्मा बुद्ध द्वारा श्रावस्ती में दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे देखते हैं बौद्ध धर्म के सिद्धांत। पहले इन सिद्धांतों को केवल आराम से देख लेते हैं, फिर एक एक करके पढ़ेंगे। पहला है त्रिरत्न, चार आर्य सत्य, द्वादश निदान, अष्टांगिक मार्ग, दस शील, मध्यम मार्ग, प्रतीत समुत्पाद, क्षणिकवाद, पंच स्कंद, अनुश्रावण और उपसंपदा। ठीक है, ये जो पांच ऐसे सिद्धांत है, तत्व हैं जिनका चर्चा बौद्ध धर्म में किया गया है। ठीक है, चलिए, ठीक, आइए इसका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। ठीक, जैसे कि त्रिरत्न, ठीक, ध्यान रखिएगा त्रिरत्न क्या है। ठीक, त्रिरत्न हम बौद्ध जैन धर्म में क्या देखते हैं? ठीक, सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। यहाँ पर है बौद्ध धर्म और संघ, ध्यान रखिएगा। ठीक, बुद्ध पहला है बुद्ध, दूसरा है धम्म और तीसरा है संघ। ठीक, ये है आपका ठीक त्रिरत्न। यहाँ पर एक श्लोक, एक वाक्य के रूप में इनको इस चीज को बताया गया है, जैसे कि बुद्धम धम, बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, ठीक, और संघम शरणम गच्छामि। ध्यान रखिएगा, बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि, इन तीनों को ठीक बौद्ध धर्म का त्रिरत्न कहा गया है। चार आर्य सत्य, चार आर्य सत्य में दुख, दुख समुदाय, ठीक, दुख निरोध और दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। ठीक, ये चार चीजें हैं। कौन कौन सा? दुख, दुख समुदाय, ठीक, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, ये चार चीजें, इसको आगे हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, इसका हम डिटेल करेंगे, ध्यान रखिएगा। ठीक, इन दोनों इसका, ठीक, इसी में से ध्यान रखिएगा दुख जो दूसरा हमारा कंसेप्ट है, इसी कंसेप्ट से द्वादश निदान आता है। ठीक, इन चीज को जोड़ के बताऊंगा। द्वादश निदान को भव चक्र के नाम में से भी जानते हैं, भव चक्र, ज, जरा मरण चक्र, जरा मरण चक्र, अर्थात ठीक ध्यान रखिएगा, ठीक ये जो चक्र है, ठीक इन इन्हें चक्रों के बारे में हम पढ़ेंगे किसमें, ठीक वास्तव में ये प्रतीत समुत्पाद के हैं। ठीक द्वादश निदान जो है प्रतीत समुत्पाद का है और प्रतीत समुत्पाद जो है चार आर्य सत्य में से दूसरा आर्य सत्य अर्थात दुख समुदाय में आता है। दुख समुदाय मतलब दुख का कारण है, कारण प्रतीत समुत्पाद। प्रतीत समुत्पाद बौद्ध धर्म का कार्य कारण सिद्धांत है और उसी प्रतीत समुत्पाद में द्वादश निदान है, इसको हम आगे पढ़ेंगे। अष्टांगिक मार्ग अर्थात यहाँ पर ठीक मोक्ष प्राप्त करने के लिए आठ मार्ग के बारे में चर्चा किया गया है, इसको भी हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। दस सील, इसको बस केवल इतना जान लीजिए, ठीक यहाँ पर दस सील की चर्चा किया गया है, ठीक है, जिसमें कि ठीक सत्य अहिंसा अस्तेय अपरिग्रह ये तो आता ही आता है, ठीक है, चोरी ना करना, ठीक है, आपका मदिरा पान ना करना, इस प्रकार के ठीक दस प्रकार के आचरण दिए गए हैं। ठीक मध्यम मार्ग ध्यान रखिएगा, मध्यम मार्ग जो है क्या होता है, दो अति, ठीक जैन धर्म में क्या है, काया क्लेश की बात की गई है। काया क्लेश मतलब शरीर को बहुत मेहनत कीजिए, बहुत तपाइए, तब कहीं जाके आपको क्या मिलेगा, मोक्ष मिलेगा। ठीक तो महात्मा बुद्ध इस बात के को नहीं मानते, ये जो है मध्यम प्रतिपदा के बात करते हैं, अर्थात तो दो अति के बीच में हमको कार्य करना है। दो अति का मतलब ठीक बिल्कुल आप बिल्कुल भौतिकवादी ना हो जाएं और इतना मेहनत इतना भी आप तपस्या ना करें कि तपस्या करते करते ही ठीक है समस्याग्रस्त हो जाएं। ध्यान रखिएगा, हमको कार्य करना है मध्यम प्रतिपदा के माध्यम से, ठीक है, मध्यम मार्ग। प्रतीत समुत्पाद जो है, ठीक है, आपका चार आर्य सत्य में से दूसरा आर्य सत्य का है, इसको भी पढ़ेंगे। ये कार्य कारण सिद्धांत है, ध्यान रखिएगा, कार्य कारण सिद्धांत है, अर्थात प्रत्येक कार्य जो विश्व में हो रहा है, ठीक वो ऐसा ही नहीं हो रहा है, उसका कोई ना कोई कारण अवश्य है, वही है प्रतीत समुत्पाद। क्षणिकवाद ध्यान रखिएगा, क्षणिकवाद का मतलब होता है ठीक विश्व में कोई भी चीज जो है वो स्थायी नहीं है, प्रत्येक वस्तु ठीक कुछ क्षण के लिए ही है। ठीक जैसे मैं अभी आप देख रहे हैं, ठीक अभी मैं जो हूँ एक क्षण बाद वही नहीं रहूंगा, क्योंकि किसी न किसी प्रकार का छोटा सा परिवर्तन अवश्य हो जाएगा। यहाँ पर यह भी कहा गया है कि हम एक नदी में दो बार स्नान नहीं करते हैं, क्यों? क्योंकि जिस क्षण में, जिस धारा में, जिस स्थान पे हम स्नान किए हैं वो तो आगे बढ़ गई, ठीक है, अब जो आएगी हम दूसरी धारा में करेंगे। तो ध्यान रखिएगा क्षणिकवाद जो है ठीक यही बताता है कि विश्व के प्रत्येक वस्तु, प्रत्येक घटना, ठीक वो क्या है, क्षणिक है, ठीक क्षण मात्र के लिए रहता है, ठीक यानी कि शाश्वत नाम का कोई चीज है ही नहीं यहाँ पर, ठीक है। पंचस्कंद ध्यान रखिएगा, पंचस्कंद, पंचस्कंद यहाँ पर पांच चीजों की चर्चा की गई है। आइए देखते हैं पंचस्कंद को। ठीक पंच पंचस्कंद में आएगा पहला संज्ञा, वेदना, संस्कार, ध्यान रखिएगा, संज्ञा, वेदना, संस्कार, विज्ञान और रूप। ठीक, ध्यान रखिएगा, ये पांच स्कंद है। ठीक, पांच स्कंद, संज्ञा, वेदना, संस्कार, विज्ञान और रूप। ठीक, ये चीज की आप चर्चा कर लीजिएगा। ठीक, अनुशावन ध्यान रखिएगा, अनुशावन क्या है। ठीक, अनुशावन किस चीज को कहते हैं बौद्ध धर्म में? बौद्ध धर्म में अनुशावन का अर्थ होता है, ठीक, जब आपका संघ का जब पाठ होता है तो उसी पाठ में जिस चीजों का उच्चारण किया जाता है उसी को हम अनुशावन कहते हैं। ध्यान रखिएगा, संघ में होने वाले पाठ, ठीक, संघ में होने वाले जो पाठ प्रस्ताव है, पाठ प्रस्ताव, ठीक, इसी को हम अनुशावन कहते हैं। एग्जाम में पूछा हुआ है, ध्यान रखिएगा। ठीक, उपसंपदा, उपसंपदा कहते हैं बौद्ध संघ में प्रवेश करने को, बौद्ध संघ में प्रवेश, ध्यान रखिएगा, प्रवेश, बौद्ध संघ में प्रवेश करने की जो प्रक्रिया है उसी को उपसंपदा कहते हैं। उपसंपदा में व्यक्ति को, ठीक है, पीले वस्त्र धारण कराया जाता है, उसका सिर को मुड़वाया जाता है, बाल नहीं रखा जाता है। तो ये है आपका उपसंपदा। ठीक, तो बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांत हैं। अब हम एक एक करके, ठीक है, इसको डिटेल से देखते हैं। चलिए आगे देखते हैं। चलिए पहले देख लेते हैं चार आर्य सत्य। चार आर्य सत्य में से बताया है दुख। ठीक, बिल्कुल सही, महात्मा बुद्ध बुद्ध ने कहा है दुख जो है, ठीक, सबसे बड़ा सत्य है। ठीक, अर्थात इस संसार में सभी व्यक्ति दुखी हैं। ठीक, सभी व्यक्ति क्या हैं? दुखी हैं। सर्वत्र दुखम दुखम, ठीक, सभी सभी स्थानों पे दुख है, सभी स्थानों पे क्या है? दुख है। ठीक, दुख से बचा नहीं जा सकता। दुख समुदाय अर्थात दुख का कारण भी है, और इसी को हम प्रतीत समुत्पाद कहा जाता है। प्रतीत समुत्पाद। दुख का कारण क्या है भाई? दुख का कारण ठीक अविद्या है, ध्यान रखिएगा, अविद्या। अविद्या के कारण, अविद्या मतलब अज्ञान के कारण, ठीक है, हम क्या में दुष्चक्र में फंसते हैं। और ये जो चक्र है ये बारह स्टेप में होता है, ठीक, बारह चरण में होता है, और इसी को द्वादश निदान भी कहते हैं, द्वादश निदान। ठीक, इसी को भव चक्र भी कहते हैं, भव चक्र। इसी को जरा मरण चक्र कहते हैं, जरा मरण चक्र, ठीक, अर्थात जन्म लेना और मरना। ठीक, अगला है, ध्यान रखिए, कारण यहां से पता चल जाएगा कि दुख का कारण क्या है। तो दुख निरोध, ठीक, इसका मतलब है दुख को समाप्त किया जा सकता है, समाप्त किया जा सकता है, ये भी बताया जा रहा है। ठीक है, तो ये नहीं बता रहे हैं ना कैसे करना है, यहाँ पर बस इतना बता रहा है दुख निरोध, अर्थात दुख को समाप्त किया जा सकता है। चौथा लाइन में बता रहा है, चौथा पॉइंट में, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, अर्थात दुख के निरोध के को करने वाली प्रतिपदा मार्ग, यह है आपका अष्टांगिक मार्ग। क्या कैसा करना है भाई? अष्टांगिक मार्ग अपनाइए, अष्टांगिक मार्ग। ठीक, तो ध्यान रखिएगा वास्तव में अष्टांगिक मार्ग के माध्यम से आपको क्या मिलेगा, ठीक है, जना मरण के चक्र से मुक्ति मिलेगा। ठीक है, और इसमें आपको मध्यम प्रतिपदा है, मध्यम मार्ग को भी लेना है, मध्यम मार्ग, ध्यान रखिएगा। ठीक, तो इस चीज को समझ चुके हैं आप। ठीक, दुख मतलब दुख है, पूरा संसार में दुख है, हर व्यक्ति हर वस्तु कुछ भी कार्य करे दुख है। ठीक, दुख समुदाय दुख का कारण भी है। ठीक, उसी को हम ठीक जय बौद्ध धर्म की भाषा में प्रतीत समुत्पाद कहते हैं। और इसका कारण क्या है? दुख का कारण अविद्या है। अविद्या के चक्कर में हम बारह चक्कर में पढ़ते हैं और क्या है आगे पढ़ने वाले हैं, उसी को बारह होने के कारण द्वादश निदान भी कहा गया है, भव चक्र भी कहा गया है, जरा मरण चक्र, उसी के कारण हम जन्म लेते हैं बार बार, फिर मरते हैं। ठीक, तीसरा पॉइंट बताता है दुख निरोध, दुख को समाप्त किया जा सकता है। और चौथा पॉइंट बताता है कि कैसे समाप्त किया जा सकता है, और वो कहता है दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, अर्थात अष्टांगिक मार्ग के माध्यम से आप अपने दुख को समाप्त कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, ये द्वादश निदान चक्र क्या है वो देख लेते हैं। ये है, ठीक, द्वादश निदान चक्र का मतलब क्या है समझ लीजिए। ठीक, बारह चक्र, हम पहले अविद्या हुआ, अविद्या से हमको संस्कार प्राप्त होता है, संस्कार से विज्ञान, विज्ञान से नाम रूप, नाम रूप से षडायतन, षडायतन से स्पर्श, स्पर्श से वेदना होता है, वेदना से तृष्णा जागता है, फिर उपसंपदा, फिर भव, फिर जाति और फिर जरा मरण। ठीक है, तो इस चीजों को आप एक बार याद रख लीजिए। ठीक है, अविद्या, संस्कार, विज्ञान, नाम रूप, षडायतन, स्पर्श, वेदना, तृष्णा, उपसंपदा, भव, जाति और जरा मरण। ठीक, और जरा मरण के बाद फिर जन्म लेना है आपको, अर्थात अविद्या ठीक प्रमुख कारण है ये अविद्या। और इस अविद्या को करने के लिए आठ मार्ग दिए गए हैं समाप्त करने के लिए, वही है अष्टांगिक मार्ग। आठ मार्ग का आप अष्टांगिक मार्ग को फॉलो करेंगे तब कहीं जाके ये अविद्या समाप्त होगी। अर्थात इस चेन सिस्टम से, ठीक है, चेन रिएक्शन से अविद्या को हटा दीजिए, सब समाप्त हो जाएगा। क्लियर है? तो अविद्या को हटाने के लिए अष्टांगिक मार्ग का आपको पालन करना पड़ेगा, और वो अष्टांगिक मार्ग कौन सा है, ये रहा। ठीक, चलिए सम्यक एक एक करके देख लेते हैं। सम्यक दृष्टि मतलब सम्यक दृष्टि का मतलब क्या है, ठीक है, अविद्या के कारण ही मिथ्या ठीक दृष्टि उत्पन्न होती है। आपको क्या हो गया, अविद्या। ठीक, अविद्या के कारण आपको जो भी चीज है उसको सही तरीके से आप देख नहीं पा रहे हो, ठीक, विवेकपूर्ण निर्णय नहीं कर पा रहे हो, विवेकपूर्ण आपका कार्य नहीं हो रहा है। अर्थात विवेक द्वारा सत्य असत्य और सदाचार, ठीक, दुराचार इत्यादि को परखने की दृष्टि को ही हम सम्यक दृष्टि कहते हैं। क्लियर है? ठीक है। दूसरा है सम्यक संकल्प। सम्यक संकल्प का मतलब क्या हो गया इच्छा और हिंसा से रहित होना, मतलब ऐसा नहीं है कि आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, हिंसा करें, ठीक है, ऐसा नहीं है। यहाँ पर इच्छा और हिंसा से रहित संकल्प को ही सम्यक संकल्प कहा गया है। यहाँ पर दो और चीज आएंगे। सम्यक संकल्प जो है दो आशय है, पहला शुभ संकल्प ग्रहण करना और अशुभ संकल्प का त्याग करना, दो चीज है, ठीक। शुभ संकल्प का ग्रहण करना और अशुभ संकल्प का त्याग करना, ठीक, ये हो गया सम्यक संकल्प। सम्यक वाक, सम्यक वाक का मतलब सही तरीके से बोलना, अर्थात वचन का, ठीक, आपके वाणी को संयमित रखना, अर्थात अनुचित वचन का त्याग करना ही सम्यक वाणी है, ठीक। और अनुचित वचन जो है वो चार प्रकार के होते हैं। पहला हो गया मृषा वाचा, अर्थात मिथ्या वचन, झूठ बोलना, ठीक है। दूसरा पिशुन वाचा, चुगली करना, ठीक, दूसरा पिशुन वाचा, चुगली करना। तीसरा पुरुषा वाचा, कठोर, पुरुष मतलब कठोर, कठोर रूप से किसी व्यक्ति को बोलना। और अगला है संकल्पना, ठीक, संकल्पना, ठीक, वाचा, अर्थात, ठीक, अर्थात व्यर्थ में बकवास करना, ठीक, ध्यान रखिएगा, व्यर्थ में बकवास करना। तो ये है सम्यक वाक्य के चार प्रकार, अर्थात अनुचित वाक्य के चार प्रकार, ठीक। सम्यक वाक्य का मतलब क्या हो जाएगा? अनुचित वचन का त्याग करना। और वो अनुचित वचन कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के। क्लियर है? ठीक। तो सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक और अगला है सम्यक कर्मांतक। सम्यक कर्मांतक का मतलब होता है पाप कर्मों का त्याग करके सदकर्म की ओर, ठीक, उन्मुख होना। पाप कर्म कौन कौन से हैं? तो पहला हिंसा पाप कर्म है, अब्रह्मचर्य, अब्रह्मचर्य अर्थात ब्रह्मचर्य का पालन न करना, और अस्तेय, अस्तेय मतलब ठीक चोरी, ध्यान रखिएगा, ठीक। तो ये है आपका, ठीक, आपका सम्यक कर्मांतक। तो ध्यान रखिएगा, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांतक। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक, बाकी चार के लिए, ठीक। अगला देख लीजिएगा, ठीक, पांचवा है सम्यक आजीव। तो ध्यान रखिए, आजीव का मतलब होता है जीविका का वहन करना। तो जीविका वहन करने के लिए उचित मार्ग को अपनाना, ऐसा नहीं कि ठीक चोरी कर रहे हैं, हत्या कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि ठीक किसी अन्य गलत प्रकार की प्रवृत्ति में लगे हुए हैं, तो ध्यान रखिएगा। सम्यक व्यायाम, इसका मतलब होता है शुभ विचार को ग्रहण करना, विचार को ग्रहण करना और अशुभ विचार का त्याग करना, सम्यक व्यायाम। सम्यक स्मृति, ध्यान रखिएगा, इसमें आपको इस चीज को ध्यान में बनाए रखना अपने मस्तिष्क में कि ये जो संसार है वो नीरस है। ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं है कि सारा चीज इसी में होना है, आपको ध्यान ये रखना है मस्तिष्क में कि संसार क्या है, नीरस है, ठीक, ये चीज आप अपने दिमाग में बना के रखिए। और अंतिम में है सम्यक समाधि, ठीक, तो चित्त को पूर्ण रूप से आपको एकाग्र करने के लिए आपको समाधि धारण करना है, ठीक है। तो ये है, ध्यान रखिएगा, अष्टांगिक मार्ग। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके दो अंग है, ठीक, एक है चित्त एकाग्रता और प्रज्ञा। प्रज्ञा मतलब ज्ञान की प्राप्ति। चलिए आगे बढ़ते हैं अष्टांगिक मार्ग के बाद आगे।
अब हम देख लेते हैं महात्मा बुद्ध के जीवन से संबंधित ठीक घटनाएं और उनसे प्रतीक क्या क्या प्रतीक जुड़ी हुई हैं। तो ध्यान रखिएगा, उनका जन्म का प्रतीक है ठीक कमल का फूल, ध्यान रखिएगा। गृह त्याग प्रतीक है अश्व, ज्ञान प्राप्ति का प्रतीक है पीपल वृक्ष, इसी को बोधि वृक्ष कहा गया है। मृत्यु का प्रतीक है स्तूप और निर्वाण का प्रतीक है पद चिन्ह। ठीक, तो इनको आप याद रख लीजिएगा। बुद्ध के जीवन से संबंधित घटनाएं हैं, ठीक, उनसे संबंधित अलग-अलग, ठीक है, आपके प्रतीक दिए गए हैं। पहला जन्म का कमल, गृह त्याग का अश्व, ज्ञान का बोधि वृक्ष, पीपल वृक्ष, मृत्यु का स्तूप और निर्वाण का पद चिन्ह। चलिए आगे बढ़े, ठीक, नेक्स्ट देख लेते हैं। ठीक, बौद्ध धर्म के संप्रदाय। बौद्ध धर्म के दो प्रमुख संप्रदाय हीनयान और महायान। जो हीनयान है ये ठीक वैभाषिक और सौत्रांतिक में बटा हुआ है, जो महायान है ये शून्यवाद और विज्ञानवाद में बटा है। क्लियर है? तो ध्यान रखिए, बौद्ध धर्म के दो भाग हैं, हीनयान और महायान। हीनयान वैभाषिक सौत्रांतिक में बटा है, महायान शून्यवाद और विज्ञानवाद में बटा है। ठीक, इसके बाद एक और है वज्रयान। वज्रयान में क्या है, ध्यान रखिएगा, इसमें तांत्रिक क्रिया किया जाता है, मतलब तांत्रिक क्रिया की अनुमति है इसमें। ठीक, साथ ही साथ इसमें पंचमाकर का भी अनुम-, अनुमति है, पंचमाकर। ठीक, ध्यान रखिए, पंचमाकर में पांच म आते हैं। म पहला आएगा मद्य, मत्स्य, मुद्रा, मांस और मदिरा। ठीक, ये पांचों के पांचों आएगा। ठीक, वेलुवन और जेतवन, ध्यान रखिएगा, वेलुवन जो है, ठीक, बिंबिसार ने महात्मा बुद्ध को गिफ्ट किया था, ध्यान रखिएगा। उसी प्रकार जैतवन जो है, जैत राजकुमार द्वारा महात्मा बुद्ध को दिया गया था। चलिए आगे बढ़े, ध्यान रखिएगा बौद्ध धर्म के जो संप्रदाय हैं इसके बारे में जान लेते हैं, नहीं जानते। ठीक, अब देख लेते हैं बौद्ध धर्म के पतन के कारण, किन कारणों से बौद्ध धर्म का पतन हुआ है। पहला है बौद्ध धर्म में भ्रष्टाचार का प्रवेश। ठीक है, ध्यान रखिएगा, बौद्ध धर्म में भ्रष्टाचार होने लगा, लोग जो है अपने अपने हित के लिए कार्य करने लग गए, इससे पूरे संघ में ठीक भ्रष्टाचार फैल गया। अगला है संस्कृत भाषा का प्रयोग। ठीक, ध्यान रखिएगा, संस्कृत भाषा जटिल भाषा थी। ठीक, बौद्ध धर्म, ठीक, और आपके जैन धर्म, इन्होंने लोगों की भाषा को अपनाया था। जैसे जैन धर्म ने, ठीक है, आपके बोलचाल की भाषा अर्धमगधी मतलब प्राकृतिक को, प्राकृत को अपनाया था। ठीक, अब बौद्ध धर्म ने, ठीक है, उसी प्रकार पाली भाषा को अपनाया था। फिर बाद में धीरे धीरे संस्कृत भाषा का इन्होंने प्रयोग किया जाने लगा, जो कि क्लिष्ट भाषा थी, जिसके कारण पतन होना चालू हो गया। और हर्ष के बाद किसी भी शासकों द्वारा इसका समर्थन नहीं किया गया। ठीक है, तो ये है आपके बौद्ध धर्म के पतन के प्रमुख कारण। ठीक है, आपको इसी प्रकार के बाकी वीडियोस देखना है तो आप क्या कर सकते हैं, ठीक, आप हमारे इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, यहाँ पर ये सब सारे कंटेंट आपको मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए धन्यवाद। ठीक, अगले चैप्टर के साथ फिर मिलेंगे अगले क्लास में।